वेलकम टू माई यूट्यूब चानल लेंग्विज लेकेसी दोस्तो आज के इस वीडियो में हम लोग डिसकस करेंगे वॉलेस टीवन की फेमस पोयम ता एंप्रोर आइसक्रीम दोस्तो पोयम को स्टार्ट करने से पहले जान लेते हैं पोयम के कुछ important बाते हैं पोयम को published कराये गया था 1922 में इस पोयम के अंदर life को compare किया गया है आइसक्रीम से जैसे कि आइसक्रीम melt हो जाती है वैसे ही life भी एक ना एक दिन end हो जाती है यानि कि हमारी death हो जाती है पोयम के अंदर total दो stanzas हैं और 16 lines की ये पोयम है यहाँ पर speaker कुछ instructions दे रहे हैं काम करने के लिए किसी occasion पर अब वो occasion क्या है वो हम लोग video में आगे जानेंगे पोयम के अंदर हमको बताया गया है कि कैसे death ही एक ultimate reality है अब जान लेते हैं poet के बारे में poet का जन्म 1879 और death 1954 में हुई थी Wallace Stephen एक बहुत ही famous American poet थे 20th century के और उनकी कुछ collections के नाम है जैसे ideas of order, the men with the blue guitar, parts of world बिना देरी किये start करते हैं अपनी पोयम इस पोयम का first tenza set किया गया है kitchen में जहाँ पर speaker कुछ अपनी duties या फिर responsibilities perform करने आये हुए हैं और वो instructions दे रहे हैं task perform करने के लिए दूसरों को call the roller of big cigars the muscular one and bid him whip speaker कहते हैं कि उस muscular आदमी को बुलाओ जो कि सिगार पीता है क्यूंकि उसको ice cream whip करनी है in kitchen cups, consufficient goods दोस्तों, consufficient का मतलब sexual desire होता है lustful मतलब होता है इसका अब यहाँ पर जो ice cream है उसके लिए यह word यूज़ किया गया है यानि कि ice cream बहुत ही tempting है और यह चीज़ हमको एक चीज़ और पताती है कि कैसे यहाँ पर जो speaker है वो वहाँ के environment से बिलकुल भी influence नहीं है क्यूंकि यह जो party रखी गई है वो किसी की funeral की party है तो यहाँ पर इस word sem को यह भी दिखाया गया है कि speaker उस particular environment से influence नहीं है let the wenches doral in such dresses as they are used to wear wenches का मतलब होता है लड़किया और doral का मतलब होता है slowly move करना speaker कहते है कि उन लड़कियों को आने दो जिनोंने की बहुत ही पुरानी या फिर regular dresses पहनी हुई है and let the boys bring flower in the last month's newspaper और वो boys को भी अंदर आने दो जो की flowers लेके आए हैं पुराने newspapers के अंदर, last month के newspaper के अंदर let be be finale of seem कि उनको यहाँ पर आकर देखने दो कि reality क्या होती है the only emperor is the emperor of ice cream और reality क्या होती है death ही ultimate reality होती है इस tenza में हमने एक चीज़ और देखी है कि कई जगा western cultures में funeral में एक अलग arrangement की जाती है, तो वही यहाँ पर की गई है, जो की death पर की जाती है वो है एक ice cream party as a treat वहाँ पर दिया जाता है किसी की death पे, किसी की funeral पे और यहाँ पर जो लड़की आई हुई हैं उन्होंने पुराने कपड़े पैने हुए हैं और जो लड़के हैं वो भी flowers पुराने और last month की newspaper में लाए हैं तो इस जीस से हम कोई पता चलता है कि वहाँ पर कोई happy या फिर joyful occasion नहीं है ठीक है, वहाँ पर एक sad occasion है और कोई death का occasion है अब चलते हैं अपने poem के second stanza पे poem के second stanza की setting bedroom में है जहाँ पर की वो dead body एक woman के dead body रखी हुई है और यहाँ पर हमको life की reality दिखाई गई है यानि death दिखाई गई है speaker आगे further और instructions देते हुए यहाँ पर हमको दिखेंगे take from the dresser of deal lacking the three glass knobs that sheet on which she embroidered fentails once तो speaker कहते हैं वहाँ पर किसी से कि जाओ और उस dresser से वो sheet उठा कर लाओ किस dresser से जो वहाँ पर जिसमें की 3 glass की knobs missing है ठीक है यानि कि वो dresser बहुत ही पुराना है और उसके उपर एक sheet रखी हुई है और speaker बोल रहे हैं वो sheet लेकर आओ और उस sheet पे उस dead lady ने किसी time पे अपने हाथों से embroidery की थी किसकी fentails की fentails का मतलब birds होता है तो देखें यहाँ पे हमको एक और irony पता चलती है कि कैसे वो lady जो आज dead पढ़ी हुई है वहाँ पे उसने किसी वक्त पे उसी sheet पे अपने हाथों से embroidery करी थी लेकिन आज वो sheet किसले use हो रही है उसके dead body को cover करने के लिए speaker आगे बोलते है and spread it so as to cover her face कि उस sheet से उस dead body के face को cover कर दो sheet यानि कि छोटी है complete body उससे cover नहीं हो रही है if her horny feet protrude they come to show how cold she is and dumb और speaker बोलते हैं कि पेरों को खुला रहने दो यानि कि पेरों को मढ ढखो और लोगों को देखने दो कि वो पेर कितने जादा rough है और वो पेर क्या दिखा रहे है कि अब इस body के अंदर जान नहीं है कोई movement नहीं है और how cold she is का मतलब कि अब वो बिल्कुल dead पड़ी हुई है अब उनके अंदर जान नहीं है and dumb का मतलब dumb मतलब उनमें कोई movement नहीं है शान्ती है उनके अंदर क्योंकि obviously उनकी death हो चुकी है अब speaker कहते है let the lamp affix its beam कि lamp को उस dead body की तरफ गुमाओ रोश्णी को उस body के उपर पढ़ने दो ताकि उस room में जितने भी लोग मौजूद है वो death को clearly देख सके कि death कैसी दिखती है the only emperor is the emperor of ice cream क्यों? क्योंकि death ही ultimate reality है दोस्तो इस poem में हमको बताया गया है कि हमारी life की ultimate reality death है और इससे हम बिल्कुल भी मूँ नहीं मोड सकते है अगर आपको मेरी इस वीडियो में summary या narration समझ आई हो तो please मेरे चानल को subscribe जरूर कीजेगा do like, share, comment and subscribe to my youtube channel language legacy thank you so much for watching